दोस्तों, आज हम बात करेंगे विटामिन C के बारे में विटामिन C एक बहुत ही मात्पून विटामिन है और आपके शरीर के लिए बहुत ही आवश्यक है विटामिन C का साइंटिफिक नेम एंटी, एसकॉर्बिक एसिड होता है यह एक एंटी ऑक्सिडेंट है, यह आपकी बाडी में स्टोर नहीं होता है और यह की वाटर सॉल्यूबल विटामिन होता है इसका अभी प्राय यह है कि यह आपको रेगुलर बेसिस पे लेना पड़ेगा ऐसा नहीं है कि आपने एक दिन ले लिया फिर दस दिन ले लिया तो चल जाएगा आपको यह विटामिन लगातार लेना पड़ेगा और आपकी रोज की डाइट में विटामिन C की मात्रा होनी ही होनी चाहिए विटामिन C कई चीज़ों के लिए बहुत मैद्पून है तो आर्थाइटिस को रोकने में यह बहुत ही लाबता है कि स्किन की एजिंग को रोकने में भी यह बहुत लाबता है कि विटामिन C का डेली रिक्वाइमेंट करीबन 90-95 मिलीग्राम पर डे होता है परन्तु हम ये मानते हैं कि इसकी usual regimen अगर आप supplement कर रहे हैं तो करीबन 500 mg पर डे होनी चाहिए विटामिन C रोज का आप 2 gram मतलब 2000 mg तक supplementation दे सकते हैं परन्तु अगर इससे ज़्यादा supplement देते हैं तो उसमें कुछ side effect जैसे कि डाइरिया होना, पेट में दर्ध होना, जी मचलाना, पेट में गड़गड होना ऐसा हो सकता है तो करीबन अगर आप विटामिन C की normal tablet 500 mg के होती तो एक दिन में 3 ये 4 से अधिक tablets का सेवन ना करें विटामिन D, C जो है आपको आम तोर पे जो है citrus fruits में ज़्यादा मिलता है जैसे कि नारंगी, संत्रा, हरी सबजियां, गाजर, मूली, ब्रोकोली, टमाटर, स्वीट पटेटो और सभी हरे पत्तेदार सबजियों में विटामिन C भरपूर मातरां पायाता है कच्चा सलाथ आपके लिए लाबदायक है और सभी तरह के फल आपके लिए बहुत ही लाबदायक है अगर हम फलों की बात करें तो खास तरह पे ध्यान रखें कि जो फल पूरे पक जाते हैं उनमें सबसे अच्छी विटामिन C की मातरा रहती तो पके वे फल जो है वो खास तरह पे बहुत महत्पूर एक बहुत ही महत्पूर्ण चीज मैं आपको बताने जा रहा हूँ विटामिन C जो है एक हीट लेबाईल विटामिन है इसका अभी प्राय यह है कि ये बोजन को ज़्यादा गरम करने से खतम हो जाता है तो बार बार बोजन को गरम करने के आपके आदत है तो वो विटामिन C की मातरा को खाने में कम कर देगी तो हम ये मानते हैं कि quick heating बहुत helpful है जल्दी से उसको गरम करने खाने को और कम गरम कियावा गाना ये कच्छा खाना जो है वो vitamin C आपको ज्यादा देगा साथ ही साथ पानी में भी कई पर हम देखते हैं कि कई लोग सबजेया मनाते हैं कुछ बनाते हैं और उस पानी जिसमें आप पका रहे हैं उस पानी को निकाल नहीं दे क्योंकि जो vitamin C है वो उस पानी में ही रह जाता है तो अगर आप खाना बना रहे हैं तो इन दो चीजों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो vitamin C की कमी आपके शरीर में नहीं होगी और मैं आपको कुछ historical चीज बताता हूं कि vitamin C पुराने जमाने में जो नाविक होते थे उनमें ज़्यादा देखने को मिलती थी सेलर्स होते तो उनमें ज़्यादा देखने को मिलती क्योंकि वह बहुत दिनों कर तक फ्रेश फ्रूट सबजियां वगरा नहीं खापाते थे और इन लोगों में ये देखा जाता था कि दात में से खून आने लग जाता था जो घाव होते थे वो घाव भड़ते नहीं थे तो इसको सेलर्स डिजीज भी बोलते हैं तो विटामिन सी की कमी से आपके कोलाजन फॉर्मेशन आपके जबडों में तकलीफ हो सकती है मसूडों में से कून आ सकता है मसूडे कमजोर भी हो सकते हैं तो ये सब चीजों का सी बहुत ही आवशक है खास तोर पर इसे हमने बताया कि हम नॉर्मल यह से लिगमेंट करते हैं नी की यह शोल्डर की कई तरह की हम रिकंस्ट्रक्टिव सर्जी बच्चों में करते हैं तो उनमें विटामिन के लिए कि इंजरी की कि एक रिकावन के लिए कोई घाव हुआ है उसकी रिकावरी के लिए विटामिन सब्स करते हैं नॉर्मल यह 500 2000 passé सप्लमेंटेशन बहुत ले सकते हैं तो दोस्तों विटामिन C याद रखिये एक बहुत ही महत्पून तत बहुत ही आवश्चक तत आपके शरी के लिए है इस प्रेसिफिक लिए उन कंडिशन्स में जब आपके शरी में किसी तरह की इंजरी हुई है यह किसी तरह की सर्जरी हुई है तो विटामिन सी याद रखें और उसका सेवन करें अगर आपको इस बारे में कोई भी प्रश्ण है तो आप हमको कमेंट बॉक्स पर लिए पैस सकते हैं हमारा चैनल एडवांस होस्पिटल जरू सब्सक्राइब करें दन्यवाद प्रश्ण है जर बॉक्स जरूब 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 जरूब्स